बड़ी खबर आ रही बदनावर से जहां भाजपा को लग सकता है एक और बड़ा जटका पुर्विधाइक भवरसें शेखावत कॉंग्रिस में हो सकते हैं शामिल जिहां आपके बता दे कि 2 सितंबर को भुपाल में ले सकते हैं कॉंग्रिस की सदसिता ये बात सूत्रों के मत बड़ा बेका रही है कई दिनों से चल रही कॉंग्रिस में शामिल होने की अर्टिकली भवरसें शेखावत नी समर्थकों को तयार रहने का कहा है सूत्रों के हवाले से एक खबर है जहां खबर बड़नावर से हैं जहां भाजपा कुबड़ा जटका 2 सितंबर कुपूर्व एमेली भवरसें शेखावत कॉंग्रिस में शामिल हो सकते हैं आगे के जहां करें कि हमारे साथ जुड़ चुके हैं बड़नावर सहयोगी पंकज दगदी बताये पंकज क्या है पूरा मामला आपको बता दें कि भाजपा के एक वरिष्ट नेता है और इस छेतर की पिजाएगी जो सिस नित्वत के द्वारा अभेलना के चलते कांग्रेस पार्टी में जा रहे हैं और यह दो तारिक को कांग्रेस की सदिश्टा बोपाल में लेंगे पंकज चुनाव नजदीक आते जा रहे हैं दो महीने शेश रहे गए हैं और अक्टुमबर के फर्स्ट विक में आच्वार सहीता भी लग सकती है लेकिन इसे भीच खबर आ रही है कि कभी भाजपा विधायक ने भाजपा से इस्तिफा दे दिया है और अब एक और सूत्रो उसे खबर आ रही है कि भाजपा को छोड़ कर कांग्रेस में आ रहा है और वह कहीं न कहीं कार्य करताओं की अभेलना के चलते यहां कदम उठा रहा है अपना जी पंकज क्या भाजपा की तरफ से कोई बयार निकल कर आ रहा है पंकज जब तक खुद भवर से हैं शेखावत की तरफ से कोई बयान निकल कर नहीं आता है इस पर कुछ कहना मुश्किल होगा क्योंकि चुनावी माहूल है अठकल यह कभी भी आ सकती है हाँ जी बिल्बकर हमने इसे समधोकों से जानने की कोशिज की है तो उनके द्वारा बताया गया कि लगभग हमारी संभावना है कि दो तारिक को सुबख 11 बजे भवर से कावाज जी पूरु मुख्यमंति कमालनाज जी एब हम पूरु मुख्यमंति दिकवाजी सिंग के साम कांग्रेस की सद्वावन में लेंगे जी क्या भवर से शेखावत कांग्रेस की सद्वावन में लेंगे सिता ये सूत्रों से खबर है और कई दिनों से चल रही कांग्रेस में शामल होने की अठकली भवर से शेखावत नहीं समर्थकों को तयार वेने को कहा है